Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं Basketball के रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन, कप एंड ट्रॉफियों से रिलेटेड इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज करा रही हूँ, जो आपके एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। एंड दोस्तों, इससे पहले मैं एथलेटिक्स से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है पाँच छः वीडियो के अंतर्गत मैं बना चुकी हूँ। एंड hockey एंड वॉलीबॉल से रिलेटेड एमसीक्यूज कंप्लीट हो गया है। एंड ये Basketball का फर्स्ट वीडियो है, यह पाँच छः वीडियो में आपका कंप्लीट होगा, जिसमें तीस तीस क्वेश्चंस का सीरीज है। दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड प्रीवियस ईयर की एमसीक्यूज का हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज बनाया गया है एंड चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का भी प्रैक्टिस कराया गया है। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि Basketball का जन्मदाता कौन है? तो Basketball का जन्मदाता कौन है? डॉक्टर जेम्स नेस्मिथ। इन्होंने अमेरिका के स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में अठारह सौ इक्यानवे में Basketball की खोज किया और इनको Basketball के पिता के पिता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर जेम्स स्मिथ किस देश के निवासी थे? तो ये अमेरिका के थे। नेक्स्ट है, Basketball की खोज किस सन में हुई? तो अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। नेक्स्ट है, Basketball की विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कब और कहाँ पे हुई थी? तो विश्व की प्रथम प्रतियोगिता अठारह सौ बानवे में अमेरिका के स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में हुआ था, यानी कि अठारह सौ इक्यानवे में खोज हुआ और अठारह सौ बानवे में विश्व की प्रथम प्रतियोगिता भी हो गया अमेरिका के स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में ही। और कहाँ किस कॉलेज में खोज हुआ था? तो स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत की प्रथम प्रतियोगिता कब और कहाँ आयोजित हुई? तो भारत की प्रथम प्रतियोगिता आयोजित हुआ उन्नीस सौ चौंतीस नई दिल्ली में। कहाँ पे हुआ? उन्नीस सौ चौंतीस नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, विश्व Basketball संघ की स्थापना कब और कहाँ पे हुआ? विश्व Basketball संघ यानी कि एफ आई बी ए फीबा यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल डी Basketball, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस में अमेरिका में हुआ और इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है मीस स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट है, भारतीय Basketball संघ की स्थापना कौन से सन में हुई? तो भारतीय Basketball संघ की स्थापना उन्नीस सौ पचास में हुआ एंड इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है नई दिल्ली। वर्तमान अध्यक्ष हैं के गोविंद राज दो हज़ार सोलह से।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से ओलंपिक में Basketball पुरुष को शामिल किया गया? तो Basketball को ओलंपिक में पुरुषों का 1936 बर्लिन जर्मनी ओलंपिक में शामिल किया गया। एंड महिलाओं को 1976 मॉन्ट्रियल कनाडा में शामिल किया गया। एंड एशियाई खेलों में Basketball को पुरुषों की उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में एंड महिलाओं का उन्नीस सौ चौहत्तर तेहरान ईरान में शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Basketball को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली भारत में शामिल किया गया। जैसा कि आप सबको पता है कि जो एशियाई खेल है वह उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली से प्रारंभ हुआ, ठीक है, और दूसरी बार उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली में भी संपन्न हुआ। एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, Basketball के अंतर्गत प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता का नाम बताइए। तो इसमें है उन्नीस सौ इकसठ में सरबजीत सिंह को दिया गया प्रथम अर्जुन पुरस्कार। नेक्स्ट, Basketball खेल का समय बताइए। तो Basketball जो है 40 मिनट का होता है, 20-20 मिनट के दो पारी में खेला जाता है एंड ये 10-10 मिनट के चार क्वार्टर्स में खेले जाते हैं, यानी कि 10 2 10, 20 मिनट का एक पारी, उसके बाद 10 मिनट का मध्यांतर होता है, उसके बाद फिर 10 2 10 का मैच होता है, यानी कि 10-10 मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं। प्रत्येक क्वार्टर के बीच में दो मिनट का रेस्ट होता है और मध्यांतर 10 से 15 मिनट का होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Basketball में कोर्ट पर खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो कोर्ट पर केवल पांच खिलाड़ी खेलते हैं एक टीम में। नेक्स्ट है, Basketball में खिलाड़ियों की कुल संख्या बताइए। तो कुल संख्या बारह होती है, उसमें से पांच कोर्ट में खेलते हैं और सात स्थानापन्न होते हैं। नेक्स्ट है, Basketball में इंडोर कोर्ट के छत की ऊंचाई कितनी होती है? तो Basketball के जो इंडोर कोर्ट होता है सात मीटर ऊंचा होता है। वहीं पे बॉली बैडमिंटन पूछेगा तो उसके इंडोर कोर्ट की ऊंचाई नौ मीटर होता है एंड वॉलीबॉल पूछेगा तो उसके इंडोर कोर्ट की ऊंचाई साढ़े बारह मीटर होता है। नेक्स्ट है, Basketball के कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई कितनी है? तो आप सबको पता है अट्ठाईस गुणे पंद्रह मीटर, यानी कि अट्ठाईस मीटर लंबा लंबाई एंड पंद्रह मीटर चौड़ाई। नेक्स्ट है, Basketball के कोर्ट में लाइनों की मोटाई कितनी होती है? तो Basketball के कोर्ट में लाइनों की मोटाई पाँच सेंटीमीटर होती है। जैसा कि दोस्तों ये भी इम्पोर्टेंट है आपके लिए, सबसे ज़्यादा मोटा लाइन होता है आपका फुटबॉल का, जैसे कि उसका फुटबॉल का आपका सात इंच यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर होता है एंड उसके बाद hockey का होता है तीन इंच यानी कि साढ़े सात सेंटीमीटर। उसके बाद सबसे कम होता है बैडमिंटन का चार सेंटीमीटर और सबका पाँच सेंटीमीटर होता है।
नेक्स्ट है Basketball के सेंटर सर्किल का व्यास कितना होता है? तो सेंटर सर्किल का व्यास होता है 1.80 मीटर। नेक्स्ट है Basketball की गेंद का भार कितना होता है? तो Basketball की गेंद का भार पाँच सौ सड़सठ से साढ़े छः यानी छः सौ पचास ग्राम का होता है। नेक्स्ट है Basketball गेंद की परिधि कितनी होती है, यानी डायमीटर होता है आपका पचहत्तर से अठहत्तर सेंटीमीटर। नेक्स्ट है से, तीन सेकेंड रूल्स, आठ सेकेंड रूल्स एंड चौबीस सेकेंड रूल्स किस खेल से रिलेटेड है? तो यह है आपका Basketball से। तीन सेकेंड रूल्स क्या होता है? जैसा कि जो तीन सेकेंड रूल्स है वह एक खिलाड़ी विपरीत टीम के प्रतिबंध प्रतिबंधित क्षेत्र है, जो रिस्ट्रिक्टेड क्षेत्र है, यानी वहाँ पे तीन सेकेंड से अधिक बॉल को नहीं रख सकता। आठ सेकेंड का रूल क्या है? यानी कि जिस खिलाड़ी के हाथ में, यानी हाथ में अपने कोर्ट में बॉल हो, उसको वह उसकी टीम को आठ सेकेंड के समय के अंदर विपरीत टीम के कोर्ट में बॉल को प्रवेश कराना पड़ता है। यानी कि मान लीजिए आप के टीम के हाथ में बॉल है और आपके टीम को दूसरे यानी विपरीत टीम के टीम विपरीत कोर्ट में आपको आठ सेकंड के अंदर बॉल को प्रवेश कराना होगा। और चौबीस सेकंड का रूल क्या है? जिस टीम के नियंत्रण में बॉल होती है उसे चौबीस सेकंड के अंदर विपरीत टीम पर बास्केट के लिए अंक लेने का प्रयास करना पड़ता है, होता है। नेक्स्ट है Basketball खेल में कितने अधिकारी होते हैं? तो इसमें कुल सात अधिकारी होते हैं। जैसा कि इसमें एक रेफरी होता है, दो अंपायर, एक स्कोरर, एक टाइम कीपर और एक सेकेंड ऑपरेटर होता है, एक सहायक स्कोरर। नेक्स्ट है Basketball में यदि खिलाड़ी थ्रो पॉइंट क्षेत्र से बाहर से बास्केट करे तो कितने अंक प्राप्त होंगे? तो जो थ्रो पॉइंट क्षेत्र होता है, थ्री पॉइंट क्षेत्र, उससे बाहर से करने पर उसको तीन अंक प्राप्त होता है। नेक्स्ट है Basketball में फ्री थ्रो में बास्केट करने पर कितने अंक प्राप्त होते हैं? तो एक अंक। कितने अंक प्राप्त होते हैं फ्री थ्रो लाइन में? फ्री थ्रो एरिया में बास्केट करने पर एक अंक प्राप्त होता है। नेक्स्ट है किसी खिलाड़ी द्वारा थ्रो पॉइंट क्षेत्र के अंदर से बास्केट करने पर कितने अंक मिलते हैं? तो दो अंक मिलते हैं।
तो आपने क्या समझा? यानी जो फ्री थ्रो में बास्केट करेगा, फ्री थ्रो लाइन में, वहाँ पे एक अंक मिलेगा। अगर जो थ्री पॉइंट क्षेत्र होता है, यानी कि थ्रो पॉइंट क्षेत्र उसको बोलते भी बोलते हैं, तो जो थ्री पॉइंट क्षेत्र एक सर्कल खींचा जाता है डी का आकार का, तो उसके अंदर से बास्केट करेंगे तो दो अंक मिलेगा और उससे बाहर से बास्केट करेंगे तो तीन अंक होगा। नेक्स्ट Basketball के कोर्ट में एंड लाइन से कितनी दूरी पर पोस्ट लगा होता है? जैसा कि चित्र में दिख रहा है, जो पोल होता है वह एंड लाइन से कितनी दूरी पर होता है? तो एक मीटर की दूरी पर होता है। नेक्स्ट Basketball के कोर्ट में बैक बोर्ड की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? जैसा कि आपको दिख रहा है, जो बैक बोर्ड होता है उसकी लंबाई और चौड़ाई होता है वन पॉइंट एट ज़ीरो गुणे वन पॉइंट ज़ीरो फाइव मीटर, यानी कि वन पॉइंट एट ज़ीरो मीटर उसकी लंबाई होगी, वन पॉइंट ज़ीरो फाइव मीटर उसकी चौड़ाई होगी। नेक्स्ट है Basketball के कोर्ट में बैक बोर्ड की ऊंचाई कितनी रखी जाती है? तो जो बैक बोर्ड होता है वो हमारे कोर्ट से कितना ऊंचा होता है? टू पॉइंट नाइन ज़ीरो मीटर ऊंचा होता है। नेक्स्ट है Basketball के कोर्ट में रिंग की ऊंचाई कितनी रखी जाती है? तो दोस्तों को जो आपका बोर्ड होता है उससे थोड़ा ऊपर रिंग होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, वह आपके कोर्ट से कितना ऊंचा पर होता है रिंग, वो 3.05 मीटर ऊंचा होता है। नेक्स्ट है Basketball के कोर्ट में सेंटर लाइन कितनी बाहर निकली हुई होती है? तो जो सेंटर लाइन होती है 0.15 मीटर बाहर निकली रहती है, यानी कि 15 सेंटीमीटर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तीस तीस क्वेश्चंस का पाँच से चार से पाँच वीडियो आपको मिलेंगे Basketball से रिलेटेड। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए दोस्तों। एंड बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।